Welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि मैं अपना cooking video कैसे शूट करती हूँ। वीडियो शूट करने के पहले हमें क्या सब करना पड़ता है, क्या-क्या तैयारियां करनी पड़ती है, इस वीडियो में मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगी। तो बहुत से ऐसे नए यूट्यूबर हैं या फिर जो cooking video शूट करना चाहते हैं, वीडियो बनाना चाहते हैं, लेकिन उनके मन में अभी बहुत ऐसे डाउट्स हैं जो क्लियर नहीं है। इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कि किस तरह से ट्राइपॉड में mobile को सेट करना है या फिर कैमरे को आप किस तरह से वीडियो को शूट कर सकते हैं, वो भी बहुत ही आसानी से। वीडियो में जो आप सब देखते हैं वो तो बस एक एडिटिंग का कमाल होता है, लेकिन उससे पहले मैं कैसे वीडियो शूट करती हूँ आप इस वीडियो में खुद ही देख लीजिएगा। तो बिना स्किप किए आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को मैं स्टार्ट करती हूँ।
अभी मुझे एक रेसिपी शूट करना है जिसके लिए मैं अभी उसकी तैयारी कर रही हूँ। तो जैसे मैं एग्जांपल के लिए आज दिखाने वाली हूँ कि मैं मैंगो लस्सी बना रही हूँ। तो इसके लिए क्या करना है कि आम को कट कर लेंगे और उसके बाद आप जो वीडियो में देखते हैं कि मैं सारे बाउल में पहले से ही रखे रहती हूँ, तो उसके लिए सारी तैयारियाँ करनी पड़ती है। तो आम को हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे और उसके बाद ये बाउल आप देखे होंगे मेरे वीडियो में, इस बाउल में हम इसे डाल देंगे। वीडियो बनाने का मेरा कोई भी ऐसा खास टाइमिंग नहीं है, जब भी मैं अपने काम से फ्री होती हूँ तो उस हिसाब से मैं वीडियो बना लेती हूँ। लेकिन नेचुरल लाइट में वीडियो बनाने का बात ही अलग है। अगर आप नेचुरल लाइट में वीडियो बनाएंगे तो उसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी आती है। तो जो भी रेसिपी मैं शूट करने वाली होती हूँ एक दिन पहले ही प्लान कर लेती हूँ कि आज मुझे कौन सा रेसिपी शूट करना है। तो जैसे कि मैं अभी मैंगो लस्सी बनाने वाली हूँ तो उसके लिए हमें आम, दही, चीनी और इलायची चाहिए। तो ये सब हमें देखना पड़ता है कि हमारे पास है या नहीं। तो अगर आप एक दिन पहले प्लान कर लेंगे तो ये अच्छा रहेगा। बहुत सी ऐसी रेसिपी है जिसे मैं 11 बजे रात के बाद शूट करती हूँ। जैसे कि मुझे कोई भी मिठाई बनाना होता है, जितने भी मेरे, मेरे चैनल पर मिठाई की रेसिपी है मैं 11 बजे रात के बाद बनाती हूँ। जैसे ही डिनर हो जाता है तो उस किचन को क्लीन करके मैं आराम से मिठाई बनाती हूँ। या फिर स्नैक्स भी बनाना होता है तो मैं रात को ही बनाती हूँ। या फिर जैसे आइसक्रीम बनाना हो तो वो भी मैं वीडियो रात को ही बना लेती हूँ, क्योंकि जैसे आइसक्रीम बनाना हुआ तो आइसक्रीम को फ्रीज़र में 8 घंटे 9 घंटे के लिए तो रखना पड़ता है, तो वो रात भर में आइसक्रीम बनकर तैयार हो जाता है। दूसरे दिन फिर से मैं वीडियो शूट कर लेती हूँ। तो जब भी मुझे वीडियो बनाना होता है तो इस, इस स्पेस को मैं खाली कर लेती हूँ और उसके बाद फिर वीडियो शूट करूँगी। तो जब भी कभी मैं सब्ज़ी की रेसिपी शूट करती हूँ तो मैं उसे उस टाइमिंग में बनाती हूँ, या तो वो लंच के काम आ जाए या फिर डिनर के। तो अब मैं यहाँ वीडियो शूट करने के पहले यहाँ पर एक प्लांट रख दूँगी, या फिर आप कोई भी मिल्क शेक बना रहे हैं बिस्किट के या फिर कुछ, तो उससे रिलेटेड वो भी चीज़ रख सकते हैं। तो यहाँ मैं ट्राइपॉड लेकर आ गई हूँ और फिर इसे सेट करती हूँ। तो आप ट्राइपॉड को छोटा या बड़ा अपने हिसाब से इस तरह से कर सकते हैं।
ये देख सकते हैं आप। और ये जो ऊपर में है स्क्रू रहता है, आप इसे घुमाकर उसको रोटेट भी कर सकते हैं। जिस एंगल में आपको घुमाना है आप उसे घुमा सकते हैं। अगर आप शॉर्ट्स वीडियो बनाना चाहते हैं रेसिपी के लिए तो मैं भी वो आपको बताऊंगी आगे कि कैमरे को किस तरह से कौन से एंगल में रखना है। तो बड़े वीडियो के लिए तो हम कैमरे को इस तरह से सेट करते हैं। स्क्रू को आप अच्छी तरह से टाइट कर दें, कैमरे को भी अच्छी तरह से सेट कर दें और उसके बाद वीडियो को ज़रूर ऑन कर लें और एक बार इंग्रेडिएंट्स डालने के पहले एक बार ज़रूर चेक कर लें कि वीडियो ऑन है या नहीं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि वीडियो ऑन नहीं रहता है और यहाँ हम रेसिपी शूट कर रहे होते हैं। मैं जब भी रेसिपी शूट करती हूँ तो मैं mobile की तरफ बहुत बार देखती हूँ कि वीडियो ऑन है या नहीं, नहीं तो कभी-कभी क्या होता है कि स्टोरेज फुल हो जाता है और यहाँ वीडियो ऑफ हो जाता है। आप वीडियो बनाने से पहले mobile को अच्छी तरह से चार्ज कर लें। अगर आपके पास कैमरा है तो आप कैमरे में भी वीडियो शूट कर सकते हैं। कैमरे को भी इसी तरह से आप सेट कर लें और आराम से कैमरे में वीडियो आप बना सकते हैं। तो आप बीच-बीच में पॉज करते रहें, लेकिन ध्यान रहे कि वीडियो ऑन है या नहीं तो चेक करते रहें। तो ये देखिए, अब मैं बताती हूँ कि अगर आपको शॉर्ट्स वीडियो लेना हो तो कैमरे को किस एंगल में रखना है, मतलब कि mobile को किस एंगल में रखना है। तो ये देखिए, इस तरह से आप इसे सेट कर लें। अगर आप शॉर्ट्स वीडियो बना रहे हैं तो आप देखे होंगे यूट्यूब में आजकल शॉर्ट्स वीडियो बहुत से लोग बनाते हैं, तो आप इसे इस तरह से बना सकते हैं। तो यहाँ हमारा मैंगो लस्सी बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम एक सर्विंग ग्लास में इसे सर्व कर लेते हैं। इसके लिए मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं इसके नीचे एक मैट रखूँगी। तो ये देखिए, मैट इसलिए रखते हैं क्योंकि इससे बैकग्राउंड थोड़ा अच्छा दिखे, नहीं तो कभी-कभी क्या होता है कि लाइट की वजह से वीडियो अच्छा नहीं आता है। और उसके नीचे आप कोई वाइट प्लेट, रेड प्लेट ये सब भी रख सकते हैं। तो आप सब आज देख लिए होंगे कैमरे के पीछे की सच्चाई की क्या है, कितनी सारी तैयारियां करनी पड़ती है। वीडियो में जो आप सब देखते हैं वो तो बस एडिटिंग के चलते वीडियो छः से सात मिनट का होता है और shorts video तो बस एक मिनट का होता है। लेकिन जब मैं वीडियो शूट करती हूँ तो वो एक घंटे का होता है, लेकिन उसे एडिट करके छोटा किया जाता है। तो अब बारी आती है फ़ोटो क्लिक करने की। तो ट्राइपॉड को साइड कर देंगे और उसके बाद थंबनेल के लिए फ़ोटो लेंगे। तो मैं कम से कम mobile से बीस पच्चीस फ़ोटो लेती हूँ जब तक कि मुझे ये नहीं लगता कि ये थंबनेल के लिए बेस्ट फ़ोटो है। तो मैं फ़ोटो लेने के बाद मेरा वीडियो शूट का, रेसिपी शूट का टाइम ख़त्म हो जाता है। फिर मैं उसके बाद वीडियो को एडिट कर लेती हूँ जैसे ही टाइम मिलता है, और रात में वॉइस ओवर कर लेती हूँ और सुबह में वीडियो अपलोड कर लेती हूँ।
तो आप सभी को आज का ये वीडियो कैसा लगे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।